वेल्कम टू मैं चैनल सब्सक्राइब एंड हिट अबेर आइकन फॉर लेटेस्ट अपडेट तो आज मैं आस्तिन डिजाइन बना रही हूं यह आस्तिन का उल्टी साइड है उस पर हम आस्तिन के किनारे मोड लेंगे यह मैंने एक साइड सिलाई लगा लिए है और किनारे पर दूसरी सिलाई लगा रही हूं मैं तो आस्तिन में फिनिशिंग आ जाएगी यह देखिए अब यह हमारा फिटिंग मार्क है दोनों साइड फिटिंग मार्क लगा लेंगे और बीच में मार्क करेंगे यह आस्तिन का सेंटर पॉइंट है तो यहां से हम पाउंड इंच उपर लेंगे और यह हमारा सिलाई का मार्क है यह हमारे डिजाइन की लाइन है इस लाइन पर हम डिजाइन बनाएंगे तो यह दो इंच चोड़ा और दो इंच लंबा तुकड़ा लिया है कपड़े का तो इससे डबल फॉल्ड करेंगे और इस तरह इसे मिडल में दोनों साइड लगा कि इस लाइन पर अटेच कर लेंगे इस तरह से हमी सिलाई लाइन पर ही लगानी है डिजाइन के एंड में लाइन पर सुई आनी चाहिए इस तरह सभी पतिया हम लगा लेंगे और एक्स्ट्रा कप्रे को हमें काट कर हटा देना है अब हम इस तरह की डोरी बना लेंगे मैंने पहले से बना रखी है कि इस डोरी को हम डिजाइन पर अटेच करेंगे कर दो झाल झाल दूसरी तरह भी सिलाई लगान लेनी है डौरी के और कर्व लाइन में फिर से एक डौरी अटेच करनी है हमें इसके हम मार्क कर लेंगे झाल झाल देखिए डिजाइन त्यार हो गया अब हम इस पर पत्ति की डिजाइन लगाएंगे इसके लिए मैंने उसी साइज के दो तुकड़े लिए हैं दो दो इंच के तो हम इस पर पत्ति ड्रॉ करेंगे और उसी पर शिलाइ लगा लेंगे और उसी एक सैड में कट लगाना है और एक्स्ट्रा कपड़े को निकाल देंगे और इसको हमें पल्टा लेना है जा हमने कट लगाया था वहां से यह देखें यह त्यार है पत्ति हम इसे कपड़े पर आटेश करेंगे एकदम साइड साइड से सिलाइ लगानी है आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं आपके लिए बहुत अच्छा अच्छे वीडियो और भी बनाऊंगी और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले तो यह पत्ति तयार है उस पर हम स्टोन लगाएंगे तो हम रे दोनों अस्तीन की डिजैन्स तयार है थैंक यू फोड़ वाचिंग एंगे। झाल झाल